हेलो गाइस, हम फिर लौट आए एक नई वीडियो के साथ। आज हम vikings valhalla ड्रामा को एक्सप्लेन करेंगे। ये 11वीं सेंचुरी europe के ऊपर बेस्ड है। तो ये कहानी है बदले की, अहंकार की, शोहरत की, धोखेबाजी की, सत्ता की। तो शुरुआत करते हैं episode number 1, the Greenlanders. पिछले 100 सालों में काफ़ी वाइकिंग्स नॉर्थन होमलैंड को छोड़कर सेटल हो चुके थे europe में, ज़्यादातर england में। पर धीरे धीरे वाइकिंग्स england और उसके नेबर कंट्री के ऊपर खतरा बनते जा रहे थे। तो उस वक्त किंग एथलरेड ने वाइकिंग से पीछा छुड़ाने के लिए कुछ सॉल्यूशन ढूंढ रहे थे। द Danelaw, जहां वाइकिंग रहते थे, लंदन के पास। सेंट ब्राइसिस का दिन था, सब जश्न मना रहे होते हैं। स्टैन सिगर्डसन और हारल्ड सिगर्डसन भी जश्न में होते हैं, पर हारल्ड आज के ही दिन Norway जाने के लिए रवाना हो रहे होते हैं क्योंकि वे Norway के होने वाले राजा हैं। तभी किंग एथलरेड बुलावा देते हैं स्टैन सिगर्डसन को मिलने का लंदन से। पर जब स्टैन राजा के पैलेस पहुंचते हैं तब राजा उनको वेलकम करते हैं। तब स्टैन पूछते हैं इस इमरजेंसी मीटिंग का उद्देश्य क्या है। तब राजा बोलते हैं 100 साल पहले Danelaw बना था england और वाइकिंग्स के बीच शांति बनाए रखने के लिए, पर वाइकिंग्स हमारे लिए खतरा बन रहे हैं। तब राजा बोलते हैं कि मैंने आज आदेश दिया है इस देश के सब वाइकिंग्स को मारने का। तभी स्टैन और उनके साथियों को पैलेस में ही मार दिया जाता है और वाइकिंग्स के घरों को जला दिया जाता है। औरतें और बच्चों को भी मार दिया जाता है और लगातार वाइकिंग्स की लाशें बिछनी शुरू हो जाती हैं। ये खबर north पहुंचने तक समय नहीं लगता है। तब king canute जो denmark के राजा हैं वह बुलावा देते हैं सभी वाइकिंग्स को इकट्ठा होने के लिए kattegat में और आर्मी बना रहे हैं रिवेंज के लिए। तब बहुत से वाइकिंग्स kattegat आने लगते हैं समुद्र के रास्ते से, पर समुद्र का बहाव बहुत तेज होने के कारण 100 से ज़्यादा वाइकिंग्स मारे गए, पर फिर भी कुछ अनजान योद्धा kattegat तक पहुंच गए। वह अनजान कुछ योद्धा नाव में रुक जाते हैं और कुछ शहर की तरफ कुछ ढूंढने निकल जाते हैं। तब हैरल्ड उस अनजान नाव के पास जाते हैं और उस नाव में मौजूद एक लड़की से पूछते हैं तुम कहाँ से हो। वह जवाब देती है ग्रीनलैंड। फिर हैरल्ड उसके सफ़र के बारे में पूछते हैं, तब वह जवाब देती है 5 हफ्तों का सफ़र बिना रुके। और फिर नाम पूछते हैं, तब वह लड़की जवाब देती है फ्रेडिस। और हारल्ड अपने आप को इंट्रोड्यूस कराते हैं और गर्म पानी से नहाने के लिए बुलावा देते हैं। जो अनजान लोग शहर की तरफ निकले होते हैं वह एक बार जाते हैं जहां कुछ लोग बैठे होते हैं और उनमें से एक व्यक्ति उसका नाम पूछता है और बैठने के लिए बोलता है। तब वह अनजान व्यक्ति अपना नाम लीफ बताता है और लीफ बताता है पहली बार kattegat Norway आया है। तभी बार में बैठे व्यक्ति लीफ से पूछते हैं क्या तुम्हारे भी परिवार का खात्मा हुआ था। तब लीफ बोलते हैं मैं कुछ समझा नहीं। तब वह बोलते हैं तुम्हें पता नहीं क्या सेंट ब्राइसिस के दिन हमारे लोगों को मारा गया था, तभी सभी यहाँ इकट्ठा हुए हैं ताकि वाइकिंग्स का बदला ले सके। तब उनमें से एक व्यक्ति पूछता है लीफ से तो क्या kattegat कैसे आना हुआ ग्रीनलैंडर। तब लीफ बोलता है वह एक वाइकिंग की तलाश कर रहा है जो ऐसा क्रॉस पहनता है। और वह पूछते हैं तुम इसको क्यों ढूंढ रहे हो। तब लीफ बोलता है तुम्हें इससे क्या लेना देना। वह बोलते हैं ये क्रॉस ईसाइयों का है, ऐसा क्रॉस वही पहनते हैं जिन्होंने ग्रीनलैंड में वक्त बिताया हो।
दूसरी तरफ हम देखते हैं हैरल्ड और फ्रेडिस साथ में वक्त बिता रहे होते हैं। तब हैरल्ड पूछता है, तुम kattegat में क्या कर रही हो ग्रीनलैंड की फ्रेडिस? और फ्रेडिस अपने पीठ पर बने निशान को दिखाती है और बोलती है, मैं यहाँ किसी को ढूंढने आई हूँ। हैरल्ड पूछता है, यह निशान किसने बनाया है? फ्रेडिस बोलती है, उसने जिसकी मुझे तलाश है। हैरल्ड पूछता है, क्या हुआ था? फ्रेडिस जवाब देती है, जब मैं छोटी बच्ची थी तब एक आदमी घर में घुस आया था, जब मेरे बाबा और भाई बाहर गए थे। उसने कहा वह एक ईसाई Viking था। मैंने ये शब्द पहले कभी नहीं सुना था। जब उसे पता चला मैं घर में अकेली हूँ, उसने मुझ पर हमला किया और बेहोश कर दिया। जब मैं होश में आई तब बिना कपड़ों की थी। उसने मेरा कई बार बलात्कार किया और मारा और वेगन वेश्या बुलाया। मुझे तो इसका मतलब भी नहीं पता था। जब उसका काम खत्म हुआ तो उसने छुरा निकाला और मेरी पीठ पर निशान बनाया और कहा वह मेरा धर्म बदल रहा है। मैंने वह निशान कभी नहीं देखा, पर मैं जानती हूँ वह क्रॉस है। तभी वहाँ पर लीफ आ जाता है फ्रेडिस का भाई और बोलता है एक नाव आ रही है। तभी सभी ग्रीनलैंडर्स तट के पास जाते हैं और नाव में उतरते हुए कुछ नए व्यक्तियों को देखते हैं और देखते हैं हैरल्ड अपने सौतेले भाई ओल्फ हैरल्डसन और उसके साथी गुनार को वेलकम करते हुए। तभी फ्रेडिस गुनार को पहचान जाती है जिसने उसका रेप किया था। फिर हैरल्ड अपने सौतेले भाई और उनके साथियों को अपने ठिकाने की तरफ ले जाते हैं और ग्रीनलैंडर भी उनका पीछा कर रहे होते हैं। फिर हैरल्ड अपने सौतेले भाई ओल्फ और गुनार को मिलाते हैं डेनमार्क के किंग king canute से। ओल्फ बोलते हैं किंग से कि आप england पर हमला कर Viking का बदला लेना चाहते हैं, हम आपकी क्या सेवा कर सकते हैं? किंग बोलते हैं, मैंने सुना है तुम्हारे पास england की मोर्चाबंदी की जानकारी है, खास तौर पर लंदन की। ओल्फ बोलते हैं, सिर्फ जानकारी नहीं बल्कि उसे किंग एथलरेड के लिए गुन्नार ने खुद मोर्चाबंदी खड़ा किया है। फिर ओल्फ बोलते हैं, जानकारी देने के बदले मेरा एक प्रस्ताव है, तो मैंने सुना है यहाँ वेगन भी हैं। तब किंग बोलते हैं, मुझे ईसाई और वेगन में कोई फर्क नजर नहीं आता। ओल्फ बोलते हैं, मुझे दिखता है मैं वेगन के साथ नहीं लड़ सकता, खुदा इसकी इजाजत नहीं देता। तब किंग बोलते हैं, इसके बावजूद भी तुम यहाँ हो तो तुमने कुछ समाधान भी सोचा ही होगा। ओल्फ बोलते हैं, बिल्कुल, एक साथ धर्म परिवर्तन, क्योंकि इस वक्त सभी वेगन्स के लीडर यहाँ मौजूद हैं। तभी हारोल्ड बोलते हैं, इससे आपसी जंग हो जाएगी। किंग बोलते हैं, फिर तो ओल्फ तुम्हें इतनी दूर आकर खाली हाथ लौटना होगा। रात के समय king canute सभी वेगन और ईसाइयों को इकट्ठा करते हैं एक जगह मीटिंग के लिए और चोरी चोरी साथ में ग्रीनलैंडर लीफ भी भीड़ में खड़े हो जाते हैं और ओल्फ भी शामिल हो जाते हैं साथ में युद्ध के लिए। सभी किंग को सुन रहे होते हैं और king canute बोलते हैं, करीब सौ साल पहले एक युद्ध हुआ था, उसमें vikings को जीत हासिल हुई थी। उसके बाद हमारे लोगों को england में बसने दिया गया, पर एक साल पहले सब कुछ बदल गया जब हमारे लोगों को नरसंहार हुआ। इस नरसंहार का एक ही मतलब था कि england से हमारे लोगों का नामो निशान मिटाना। इसलिए आप सबको यहाँ बुलाया गया है ताकि हम उन लोगों से बदला ले सके। जब तक हमारा बदला पूरा नहीं होगा हम शांत नहीं बैठेंगे।
फिर हम देखते हैं king canute रिक्वेस्ट करते हैं जाल हैकन से, जो क्वीन है kattegat की, उनके यहाँ कुछ समय रुकने के लिए। जाल हैकन king canute का वेलकम करती है। फिर रात के समय सभी ग्रेट हॉल में मौजूद होते हैं। वहाँ पर ग्रीनलैंडर भी होते हैं, ओल्फ और गुनार भी मौजूद होते हैं। सभी लोग जश्न मना रहे होते हैं। तभी फ्रेडिस गुनार पर चाकू से हमला कर उसे मार देती है और अपना बदला लेती है। उसी वक्त ओल्फ फ्रेडिस पर हमला करने के लिए आगे बढ़ता है, पर क्वीन जाल उसे रोक देती है। फिर ओल्फ बोलता है, इसने मेरे साथी गुन्नार को मारा है, सभी ने देखा है। तब फ्रेडिस बोलती है, क्योंकि इसने मेरा रेप किया था और ग्रीनलैंड में उसे दोषी पाया गया था, बदला लेना मेरा हक था। ओल्फ बोलता है, झूठ बोल रही है, इसको सजा दो वरना हम पूरा शहर जला देंगे। क्वीन जाल अपने सिपाही की ताकत दिखाती है और बोलती है, शहर जलाकर दिखाओ। तभी हारल्ड बीच में आ जाते हैं और बोलते हैं, ये लड़की सच बोल रही है। फिर फ्रेडिस को बोलते हैं, अपना निशान दिखाओ। फ्रेडिस अपनी पीठ पर बना निशान दिखाती है। तब क्वीन जाल बोलती है, मैं कल सुबह अपना फैसला सुनाऊंगी। और फ्रेडिस और उसके भाई लीफ को बंदी बना लिया जाता है। आपको हमारा ये एपिसोड कैसा लगा हमें कमेंट में बताएं। हम जल्द ही एपिसोड नंबर टू लेकर आएंगे, तो आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि जब भी हमारी नई वीडियो आए तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.